नमस्कार दोस्तों, आज मैंने आप लोगों के लिए बनाया है ब्रेड पिज़्ज़ा। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बिना अवन के हमने बनाया है और जो बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुआ है। तो ऐसा आपको भी बनाना है तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो इन तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ और चलिए बनाते हैं ब्रेड पिज़्ज़ा। ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए हमने ले लिया है एक टमाटर, एक प्याज, इसे हमने छील करके धो लिया है। थोड़े से हमने शिमला मिर्च कट कर लिए हैं, करीब आधा के करीब, और ये हमने चार ब्रेड ले लिए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक ब्रेड रख लिया है। सबसे पहले हम प्याज को ही कट करेंगे। तो जिस तरीके से मैं काट रही हूँ उसी तरीके से आप भी प्याज को कट करके तैयार कर लीजिए। तो इस तरीके से हम इसको खोल लेंगे। अब हम टमाटर को भी इस तरह से गोल गोल स्लाइस की तरह काट लेंगे। तो इसे हम प्लेट में रख लेते हैं और अब हम अपना तैयार कर लेते हैं ब्रेड। तो हम सबसे पहले इसके साइड को इस तरीके से कट करके अलग कर लेंगे। तो ये हमने सभी ब्रेड को कट कर लिया है। तो अब हम अपने पिज़्ज़ा की टॉपिंग को तैयार करेंगे। तो हम अवन में नहीं बना रहे हैं, इसलिए हम अपने सबसे पहले टॉपिंग को ही हल्का फ्राई करेंगे। तो हमने कढ़ाई रख दी है, गैस ऑन कर दिया है, उसमें डाल दिया थोड़ा सा बटर। बटर हमारा आप देख सकते हैं मेल्ट हो चुका है, गर्म हो चुका है। तो हमने शिमला मिर्च और प्याज डाल दिया है। इसे हम चलाते हुए भून लेंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसे भूनना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरीके से। तब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम टमाटर को भी दोनों साइड से सेक लेंगे। तो इस तरीके से रखेंगे हम कढ़ाई के अंदर ताकि वो अच्छे से सिक जाए। टमाटर को हम दोनों साइड पलट करके अच्छे से भून लेंगे। तो ओवर कुक नहीं करना है, बस ये समझ लीजिए कि इसको सेवेंटी परसेंट तक हमें पका लेना है टमाटर को। तो ये हमारा टमाटर भी रेडी हो गया। तो हम गैस को बंद कर देंगे और कढ़ाई के अंदर ही इसे हम छोड़ देते हैं। और दूसरी तरफ हमने एक बड़ी कढ़ाई रख दी, इसके अंदर स्टैंड रख दिया है। अब एक थाली से ढक करके हम इसे फ्री हीट होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। हमने ले लिया है एक प्लेट जिसमें हम अपने पिज़्ज़ा को बनाएंगे और उसी के साइज़ का हमने काट लिया है बटर पेपर और उसे हमने फैला दिया है। अब उसके ऊपर हमने ब्रेड को रख दिया है। उसके ऊपर हम डाल रहे हैं टमाटो केचप और सबसे पहले हम केचप को अच्छे से फैला लेंगे। तो हमने फैला लिया है।
अब मैं मेयोनीज डालूंगी। तो मेयोनीज को मैं इस तरीके से किनारों पे साइड साइड से डाल रही हूँ। मेयोनीज को भी हमने लगा लिया है। तो हम डालेंगे चीज़। तो हमने ग्रेटर ले लिया, उसे ग्रेट करते हुए मैं अपने ब्रेड पे चीज़ को डाल रही हूँ। तो अच्छे से मैं डाल रही हूँ क्योंकि जब अच्छे से चीज़ पड़ेगा तो ये हमारा पिज़्ज़ा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं हमने बहुत ही अच्छे से चीज़ को फैला दिया है। अब हमने जो टॉपिंग फ्राई करके रखी थी वो इसके ऊपर से अच्छे से हम फैला लेंगे।
और टमाटर को भी इसके ऊपर हम रख देंगे। तो ये टॉपिंग भी हमने लगा दी। अब मैं डाल रही हूँ दो चुटकी करीब इसमें पिज़्ज़ा सीजनिंग। इससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी इसके अंदर। और ये हमारी कढ़ाई भी अच्छे से फ्री हिट हो चुकी है। तो बहुत ही आराम से हम ढक्कन को हटा लेंगे ताकि हाथ ना जले। और अब इसमें हम अपनी प्लेट को रख देंगे और ऊपर से हम उसी थाली से फिर से ढक देंगे। अब इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मात्र पाँच से छः मिनट में ही हमारा पिज़्ज़ा बन के रेडी हो जाएगा। तो अभी तीन मिनट हुए हैं, तीन मिनट बाद हमें क्या करना है कि इस तरीके से हम पानी के छींटे डाल देंगे, क्योंकि कढ़ाई हमारी काफ़ी गर्म है। तो जब भाप बनेगा तो हमारा जो चीज़ है बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो ये छः मिनट हो चुके हैं, तब हम ऐसे खोल के देख रहे हैं। आप भी देख सकते हैं कि हमारा जो चीज़ है बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है और ये हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा खाने के लिए भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो आप नज़दीक से देख सकते हैं कि हमारा पिज़्ज़ा कितना बढ़िया बनके तैयार हुआ है। तो इसको गर्मा गर्म ही हम खाने के लिए सर्व करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट से आप जैसा पिज़्ज़ा लाते हैं बिल्कुल उसी तरीके का ये पिज़्ज़ा हमारा बन के तैयार हुआ है और इसकी टॉपिंग भी बहुत अच्छे से जो है रेडी हुई है। तो इस तरीके से आप ज़रूर से बनाइए घर में और अपने बच्चों को खाने के लिए दीजिए, उन्हें बेहद पसंद आएगा। हमने गैस पे से उतार लिया है, अब इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो बहुत ही आराम से हम इसे प्लेट में रख लेंगे और इसमें हम डाल देंगे सीजनिंग। तो मैं थोड़ा सा इसमें डाल दूँगी चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑर्गेनो और थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग। डालने के बाद आप गर्मा गर्म अपने बच्चों को खाने के लिए सर्व करिए और इसके छोटे छोटे टुकड़े आप कर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में बता सकते हैं और ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।